लाहौल स्पीति जिला में पिछले दिनों हुई भारी बर्फबारी के बाद जनजीवन को पटरी पर लाने के प्रयास जारी हैं। भारी बर्फबारी से वादियाँ अभी भी बर्फ से ढकी हुई हैं और जिले में न्यूनतम तापमान माइनस सात से दस डिग्री सेल्सियस नीचे चल रहा है। मार्च माह में भी खराब मौसम व बर्फबारी से लोगों को ठंड से निजात नहीं मिल रही है। जिले के दुर्गम क्षेत्र मयार घाटी की दो पंचायतों का संपर्क अभी भी उदयपुर से कटा है। वहीं चौखंग, नैनगाहर की सड़कों सहित घाटी की अधिकतर संपर्क सड़क बर्फबारी से बंद है। लोक निर्माण विभाग द्वारा सड़कों से बर्फ हटाने के प्रयास जारी हैं।
जिला लाहौल स्पीति में अगर हम मौसम की बात करें तो यहाँ अभी भी जो है तापमान माइनस सात से दस डिग्री सेल्सियस नीचे जा रहा है और मार्च महीने में भी यहाँ लोगों को अभी ज़बरदस्त ठंड का सामना करना पड़ रहा है क्योंकि पिछले दिनों भारी बर्फबारी हुई है और अभी भी वादियाँ जो है पूरी तरह बर्फ से ढकी हुई है। ऐसे में दिन के समय धूप खिलने से ठंड से राहत है और बर्फ पिघलने का क्रम जो है लगातार जारी है। वहीं रात के समय जो है तापमान माइनस सात से दस डिग्री सेल्सियस के बीच बना हुआ है। वहीं अगर आज के मौसम की अगर हम बात करें तो आज जो है मौसम पूरी तरह क्लाउडी है, बादलों से घिरा हुआ है और आने वाले दो दिनों आज और कल जो है मौसम विज्ञान की ओर से घाटी में बर्फबारी की अंदेशा जारी किया है। ऐसे में लोगों को जो है मुश्किलें अभी कम नहीं हो रही है और अभी घाटी की जो संपर्क सड़कें हैं, कई सड़कें अवरुद्ध है और जनजीवन अभी पटरी पर नहीं लौटा है। हालाँकि जिला प्रशासन द्वारा सड़कों को खोलने का प्रयास लगातार जारी है, लेकिन जो है भारी बर्फबारी के कारण जगह जगह हिमखंड गिरे होने से इन सड़कों को खोलने में समय लग रहा है। दूरदर्शन समाचार के लिए केलंग लाहौल स्पीति से कुंदन शर्मा।